गूड मारिण स्टुडेंट्स। आज हम सुरू करते हैं पेपर सैकेंड के थार्ड ओनिट कार्बो हाईडरेट्स। कार्बो हाईडरेट्स के क्या-क्या इम्पोर्टंस हैं, कौन-कौन से टाइप्स हैं、 क्या-क्या इनकी स्ट्रेक्चर्स हैं। उसके बारे में आज हम बात करते हैं जो बायो केमिस्ट्री के अंदर आता है और उसके पूरी हम स्ट्रक्चर कौन-कौन से जो सेकरेट बॉंड्स हैं उनके बारे में हम बात करेंगे तो कार्बो हाइडरेट्स क्या है? ये कार्बन के हाइडरेट्स हैं यानि की देखिए कार्बो हाइडेट्स क्या है पॉलि हाइड्रोक्सिलेटर कंपाउंड है हाइड्रोक्सिलेटर कंपाउंड यानि की जिसमें वाटर का फॉर्मूला ये लागू होगा CH2ON अगर आप देखेंगे C6 H12 O6 उसको आप देखेंगे तो ये वाला फॉर्मूला उसमें फिट होगा यानि की कार्बन के हाइड्रेट्स हैं ये हर कार्बो हाइड्रेट्स में ये फॉर्मूला फिट होगा Is it clear? अब polyhydroxylated compound at least three carbon atoms यानि इनके अंदर कम से कम तीन कार्बन तो होना ज़रूरी है Three carbon compounds, potentially active carbonyl group जिससे इनके अंदर क्या होना चाहिए? एक active carbonyl group आप जानते हैं कि दो carbonyl groups होते हैं, aldehyde और ketone यानि कि या तो उसमें aldehyde group होगा और या ketone group होगा aldehyde group होगा तो वो बनेगी aldoze और ketone group होगा तो वो होगी ketones अब आपको मालूम होना चाहिए कि सबसे ज़्यादा जो organic compound है उसमें carbohydrate ही होता है plant में आप देखेंगे जितना भी reserve food होता है, starch की form में होता है cellulose जो cell wall में है, पूरा carbohydrate होता है fruits में जो fruit sugars होती हैं, चाहिए वो glucose हो, fructose हो, सुक्रोज हो सब ही में carbohydrate होता है और animals के अंदर भी, जो reserve food है, वो क्या है, glycosin है उस form में भी carbohydrate है, blood sugar, glucose है तो most of जो organic compound है, biomolecule, जो macromolecule की category में आता है वो है carbohydrate हम इस carbohydrate में इसके various types के बारे में बात करेंगे कौन-कौन से types के होते हैं, उनका क्या classification है उसे आज हम पढ़ते हैं तो carbohydrate का आप एक तो याद रखें, empirical formula जो है CH2ON, चाहिए कोई भी carbohydrate हो, उसमें यही formula लगेगा अब हम बात करते हैं, classification of carbohydrate carbohydrate को हम तीन main classes में categorize करते हैं जिसमें सबसे पहले होता है monosaccharides monosaccharides का मतलब वो होता है, जो single unit से बना होगा यानि आगे इसका division या आगे breakdown नहीं होगा यानि कि यही unit होगी जो functional form में होगी disaccharides या हम इसको broad category oligosaccharides में categorize कर सकते हैं आगे हम बात करेंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ बता दू disaccharides में केवल दो unit होगी monosaccharides की यानि कि जब दो monosaccharides की unit आपस में जुड़ जाएंगी तो क्या बन जाएंगी? disaccharides और दो से लेके 10 तक unit, यानि 2 to 10 unit अगर जुड़ेंगी तो वो क्या कहलाते हैं? oligosaccharides, 2 to 10 oligosaccharides बनेंगे और 10 से ज़्यादा हो जाएगा तो वो सारे बन जाएंगे polysaccharides 10 unit से ज़्यादा होते ही polysaccharides बनेंगे अब यह polysaccharides कितने टाइप के हैं? homopolysaccharides और heteropolysaccharides जिनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे अब heterop homopolysaccharides मैं फिर भी एक बार आपको introduce कर दूँ homopolysaccharides में 10 से ज़्यादा monosaccharides units होंगी और वो सारी same units होंगी यानि glucose है तो glucose glucose ही होंगी सारी तो आप उससे क्या कहेंगे? homopolysaccharides और अगर 10 से ज़्यादा unit है और वो सारी यानि different type की units है यानि कि glucose भी है उसमें, fructose भी है उसमें, ठीक है? तो और galactose भी हैं, और भी units हो सकती हैं यानि कि mixture of units होगा लेकिन होंगी 10 से ज़्यादा तो आप उससे क्या कहेंगे? heteropolysaccharides फिर तीन type में होंगी, mucopolysaccharides, mucilases, hemicelluloses ये सारी हम पढ़ेंगे भी तो उसके बाद है derived carbohydrates derived carbohydrates क्या होते हैं? कि इनसे कोई और product बन जाएंगे और product बन जाएंगे जैसे oxidation हो जाएगा और reduction हो करके जो product बनते हैं ठीक है? तो वो derived carbohydrates में आएंगे या उनमें amino group जुड़ जाएंगे तो carb amino groups हो जाएंगे deoxy sugars बन जाएंगी oxygen remove हो जाएगी तो जिसे DNA में है वो सब क्या होंगी? derived carbohydrates होगी तो ये चार category में हमने इने classify किया है और एक-एक के बारे में अब हम यहाँ बात करेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं monosaccharides mono का मतलब है एक जिसमें single unit होगी monosaccharides कहलाएंगे इन्हें हम simple sugar simple sugars cannot be further hydrolyzed यानि कि इन्हें हम आगे break down नहीं कर सकते यानि कि ये केवल single unit की form में ही होगी आगे नहीं तूटेगी जिसका best example है glucose आप glucose को आगे unit में नहीं तोड सकते glucose की form में ही वो body में रहेगा they are either aldo's अब ध्यान दें आप कि monosaccharides है या तो उसमें aldehyde group होगा और या उसमें ketone group होगा अगर aldehyde group हुआ तो उसे हम कहा देंगे aldo's और अगर ketone groups होगा तो उसे हम कहा देंगे ketoses is that clear अब इनकी property में बताऊँ तो यह white crystalline solids होंगे आप glucose को देख लीजेगा glucose वगरा शुक्रोज तो दो unit मिलके बनते हैं तो यह कैसे होंगे white crystalline solids होंगे most have sweet in test यानि इनका स्वाद होगा जो मीठा होगा देखो इसमें यह क्यां सा गरूप है CHO group, aldehyde group है या तो इनमें यह CHO group होगा यहने हम aldo's कहेंगे या यह ketone group होगा ketose कहेंगे इसे तो monosaccharide में पहली बात तो क्या होगा कि further breakdown नहीं होगा units में एक ही unit होगी यह और यह या तो aldo's की presence aldo's के रूप में होगी या ketose के रूप में होगी ठीक है और यह इनके physical properties है अब आप देखेंगे कि यह जो monosaccharide है यह भी कितने टाइप की है अगर तीन carbon अगर होगे पहले तो आप देखो जो मैंने formula बताया था CH2O और bracket N तो देखेंगे अगर मैं तीन करूँगा तो carbon भी तीन होगे और oxygen भी तीन होगा बट यहाँ 6 हो जाएगा Is it clear triose का मतलब है 3 carbon, tetrose का मतलब है 4 carbon pentose का मतलब है 5 carbon और hexose का मतलब है 6 carbon 7 भी होते हैं जो heptolose में देखें आप यहाँ पर triose में eldose form क्या होगी और ketose form क्या होगी आपने glycolysis में पढ़ा होगा glyceraldehyde glyceraldehyde 3 carbon वाला compound है जो glycolysis में बनता है और साथ में ही इसका ketose form होता है dihydroxy acetone ठीक है यह है triose के एक्जामपल दोनों eldose form का एक्जामपल है glyceraldehyde ketose form का एक्जामपल है dihydroxy acetone अब tetrose 4 carbon वाले का क्या होगा erythrose eldose का एक्जामपल होगा और erythrolose ketose का एक्जामपल होगा pentose यानि 5 carbon होगे example ribose होगा और इसमें ribolose होगा ribolose ribose sugar पता ने कहां होती है RNA के अंदर होती है RNA का पूरा नाम क्या है बताइए RNA ribonucleic acid तो R क्या है ribose sugar और ribolose इसका ketose form है hexose में glucose है eldose form का और fructose है ketose का तो बताइए आपको eldose, ketose समझ में आए और इनके generic name जो triose, tetrose, pentose, hexose है वो कैसे बने है केवल इनमें मिलने वाले carbon की संख्या के आधार पे is it clear next जो second type था oligosaccharide तो इन्होंने हाला की disaccharide को अलग कर दिया है लेकिन हम यहाँ पर तीन की जगे हम यहाँ पर two to ten units ही मानेंगे अगर दो से या तीन से दस unit जुड कर के कोई compound बनाएगी carbohydrate का तो वो क्या कहलाएगा oligosaccharides ठीक है most are not digested by humans enzyme human enzyme से यह digest नहीं होते हैं और होते हैं तो यह इसकी units में breakdown होते हैं glucose final unit में breakdown होंगे monosaccharide attach each other by glycosidic linkage यह सबसे important बात है क्या सबसे important बात है कि देसे मैंने का 10 unit है तो यह unit एक दूसरे से कौन से bond से जुडेगी तो दो unit के बीच में जो bond होगा वो होगा glycosidic linkage क्या होगा glycosidic linkage से जुडेगी इसके अब देखेंगे अब आप dextrin में आप देखें dextrin जो है उसमें कितनी units हैं 8 unit है किसकी glucose की और क्या बन जाएंगी dextrin तो यह सारी unit आपस में किस से जुडेगी glycosidic bond से अब जैसे आप देखें maltolirios जो तीन glucose से मिल करके बनेगी maltolirios isomaltos और trehelos दो unit यानि एक trehelos एक isomaltis maltolirios तो polymer है तीन glucose molecule का यह और example है जिसमें अलग units इसमें जुडी होई होंगी फिर यह आ रहा है disaccharide हमने तो लेकिन आपको बताया olisaccharide को ही हम disaccharide को oligosaccharide में consider करते हैं लेकिन यहाँ पर आपको अलग से बता दिया जाता है क्योंकि यह थोड़ा सा important है क्योंकि यह हम लोगों के daily life में use होता है condensation of the product two monosaccharide यानि कि दो unit मिलकर के जब group बनाती है तो आप उसे क्या कहते है monosaccharide यानि दो monosaccharide जुड़ेगी तो क्या बनेगा disaccharide जैसे maltose इसके तीन example आपको पढ़ने है sucrose और lactose maltose आपको पता है क्या है glucose और glucose यानि दो glucose की unit आपस में जुड़ जाएगी तो बनाएगी maltose और इसको हम कहते है malt sugar ठीक है sucrose में एक glucose होगा और एक fructose होगा तो वो क्या बनाएगी sucrose मैंने आपको बताया भी है कि जब plant में जो food बनता है वो glucose बनता है लेकिन एक जगे से दूसरी जगे पर transport जो food का होता है वो किस form में होता है sucrose की form में होता है जबकि lactose में क्या होता है ठीक है तो मैंने बताया sucrose कहां होगा plant का जो transporting carbohydrate है वो होता है sucrose और lactose milk में होता है जो glucose और galactose के मिलने से बनता है ठीक है अगर आप इनको hydrolases करते हो आप इनका breakdown करते हो पानी से reaction कराते हो तो यह अपनी अपनी unit में तूट जाएगा जैसे maltose पर आपने पानी डाल दिया तो वो glucose की दो unit में तूट जाएगा hydrolysis of sucrose produce a mixture of glucose and fructose अगर sucrose को हम break करेंगे तो glucose और fructose में तूट जाएगा और इन्हें हम कहते invert sugar because fructose is strongly laboratory जो अभी बताएंगे आपको यह laboratory sugar है और एक dextreatory sugar होते है dexter rotatory होते हैं and changes the weaker dexter rotatory action of the sucrose fructose है जो laboratory and change the weaker dexter rotatory action of sucrose को जो dexter rotatory है क्योंकि खुद यह fructose है उसमें यह laboratory है जबकि sucrose क्या होता है dexter rotatory है तो इसको कम कर देगा ना क्योंकि गुलकोज डेक्स्टर रोटेट्री है और यह लेवर रोटेट्री है तो इन दोनों को इसकी डेक्स्टर रोटेट्री एबिलिटी है उसको वीक बना देगा Is it clear? Then polysaccharide अब polysaccharide में अगर 10 से ज्यादा यूनिट जुडेंगी दस से ज्यादा यूनिट जुडेंगी तो क्या हो जाएगा वो? Polysaccharide हो जाएगा और हमेशा यह stored food की तरह काम करता है from structural element of the cell और cell का जो main structural element है जैसे cellulose hemicellulose वो सब बनाएगा कौन? Polysaccharide अब polysaccharide भी दो टाइप के हैं homo polysaccharide and heteropolysaccharide homo polysaccharide में क्या होगा? एक ही तरह की सारी यूनिट होगी यानि की glucose, glucose, glucose की सारी यूनिट glycosidic bond से जुडेंगी तो homo polysaccharides बनेगा example आप इसका देख सकते हैं starch जिसमें केवल glucose ही होता है glycogen में भी glucose ही होता है cellulose में beta glucose होता है और dextrin में भी glucose सब ये homo polysaccharide है और single unit के जुडने से ही बनती है heteropolysaccharide में क्या होगा? number of different monosaccharides यानि की अलग monosaccharides होंगी mucopolysaccharide है जिसमें देखिए एक unit है high hyaluronic acid की hyparin, chondrian, sulfate, blood group, polysaccharide, serum, mucoid ये सारे example है mucopolysaccharide के mucilase एगार-एगार है और vegetable gums है पक्तिन्स है hemicellulose है ये सब किसकी example है? heteropolysaccharide के अगर आप इनकी structure देखेंगे तो ये अलग-अलग unit से मिल करके बनी हुई होंगी तो आज के लिए इतना काफी है next हम next class में पढ़ेंगे